April fools day क्यों एक अप्रैल को मनाया जाता है? अप्रैल फूल डे कभी सोचा है आखिर किसने की होगी इसकी शुरुआत? आइए जानते हैं इसके बारे में। हर साल एक अप्रैल को मूर्ख दिवस मनाया जाता है। देखा जाए तो ये दिन हंसने और हंसाने का दिन है। इस दिन लोग अपने दोस्तों, करीबियों और रिश्तेदारों को मूर्ख बनाते हैं। जब सामने वाला झूठी बातों में फंसकर मूर्ख बन जाता है, तब उसे अप्रैल फूल कहा जाता है। आपने भी इस दिन अपनों को कई बार मूर्ख बनाया होगा, लेकिन क्या कभी सोचा है कि आखिर इस दिन की शुरुआत कैसे हुई और किसने की होगी? वैसे तो इसके बारे में कोई सटीक जानकारी नहीं है, लेकिन कुछ किस्से मशहूर हैं। आइए जानते हैं इस बारे में। नंबर वन, राजा रिचर्ड द्वितीय का एक मज़ेदार किस्सा। अप्रैल फूल डे को लेकर इंग्लैंड के राजा रिचर्ड द्वितीय का एक मज़ेदार किस्सा प्रचलित है। कहा जाता है कि रिचर्ड द्वितीय और बोहेमिया की रानी एनी ने ऐलान करते हुए कहा कि वे 32 मार्च तेरह के दिन सगाई करने वाले हैं। उनकी सगाई की खबर से लोग काफ़ी खुश हुए और जश्न मनाने लगे। 31 मार्च आने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि कैलेंडर में 32 मार्च की तो कोई तारीख ही नहीं है, यानी उन्हें मूर्ख बनाया गया है। तब से 1 अप्रैल को मूर्ख दिवस मनाया जाने लगा। नंबर टू, ग्रेगोरियन कैलेंडर से संबंधित किस्सा। कुछ लोग अप्रैल फूल की शुरुआत साल पंद्रह से मानते हैं। कहा जाता है कि ग्रेगोरियन कैलेंडर से पहले जूलियन कैलेंडर चलन में था। उसका नववर्ष मार्च के अंत या अप्रैल की शुरुआत शुरू होता था, यानी एक अप्रैल के आसपास जब ग्रेगोरियन कैलेंडर अपनाया गया तो नया साल जनवरी से शुरू होने लगा। लेकिन जिन लोगों को कैलेंडर बदलने की जानकारी देरी से पहुंची, वे मार्च के आखिरी हफ्ते से एक अप्रैल तक नववर्ष मनाते रहे और इस वजह से उन पर खूब चुटकुले बने। तब से एक अप्रैल को मूर्ख दिवस मनाया जाने लगा।